नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्तर मीलम शर्मा. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे की वेसोग्रेन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है। वेसोग्रेन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए और वेसोग्रेन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं और यह भी डिसकस करेंगे कि वेसोग्रेन टैबलेट को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में वेसोग्रेन टैबल सिर के एक हिस्से में होता है, लेकिन माईग्रेन का दर्ध पुरे सिर में भी हो सकता है, इसके अलावा कुछ व्यक्तियों में माईग्रेन का दर्ध होने पर सिर्धर्ध होने के साथ साथ उल्टी आना या उल्टी आने का मन होना आदी लक्षन भी हो सकते हैं, वेसोग्रेन ट रुपया वीडियो को लाइक करना नख भूलें। अब हम डिसकस करेंगे कि वेसो ग्रेन टैबलेट को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है। वेसो ग्रेन टैबलेट को खाना खाने के बाद लेना रेकमेंडेड होता है। आमतोर पर 18 वर्ष से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर वेसोग्रेन टैबलेट को दिन में एक बार लेने की सलाह देते हैं। लेकिन वेसोग्रेन टैबलेट की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको वेसोग्रेन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्तर से परामर्ष लेना चाहिए। और डॉक्तर की सलाह के बिना वेसोग्रेन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए। अब हम डिसकस करेंगे की वेसोग्रेन टैबलेट की वजह से क्या साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में वेसो ग्रेन टैबलेट की वजह से कोई side effects नहीं होते हैं. लेकिन कुछ percent व्यक्तियों में वेसो ग्रेन टैबलेट की वजह से कुछ सामानने side effects हो सकते हैं. जैसे नींद अधिक आना, शरी में सुस्ती वठकान होना, दिल की धरकन का तेज होना, पेशाप करने में दिक्कत होना, कब्स और पेट में बेचैनी की समस्या हो सकती है अब हम डिस्कस करेंगे की वेसोग्रेन टेबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडीशन्स में वेसोग्रेन टेबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है डिप्रेशन होने पर और लिवर या किड़नी की कोई गंभीर बीमारी होने पर वेसो ग्रेन टैबलेट को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है इसलिए इन कंडिशन्स में डॉक्तर की सलाह के बिना वेसो ग्रेन टैबलेट को नहीं लेना चाहिए वेसो ग्रेन टैबलेट को लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करने चाहिए और ऐसी मशीनों पर काम भी नहीं करना चाहिए जिन पर काम करने के लिए अधिक मानसिक सतर्कता की आवश्यक्ता होती है क्योंकि वेसोग्रेन टैबलेट की वजह से कुछ व्यक्तियों को नींड ज्यादा आने की समस्या हो सकती है। अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं वेसोग्रेन टैबलेट को ले सकती है या नहीं। प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए वेसो ग्रेन टैबलेट का सेवन करना रेक में देड नहीं है. इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वेसो ग्रेन टेबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को वेसो ग्रेन टेबलेट को नहीं ल बंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं